Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ
कंसेप्ट बार बार हर बार लगातार बताया जाएगा। और मुझे तो खैर बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो गई है कंसेप्ट बताने की। ये कंसेप्ट बाकी लोगों को भी इसकी अच्छी प्रैक्टिस हो गई है। मैंने अमरोहा की मीटिंग में गया था तो वहाँ कुछ लोग कंसेप्ट बता रहे थे, बिल्कुल परफेक्ट बता रहे थे। और गुड़गांव में भी जो लोग मीटिंग लगा रहे हैं वो भी बिल्कुल परफेक्ट बता रहे हैं। और आगे भी जहाँ जहाँ मीटिंग लग रही हैं, जितने भी डॉक्टर्स हैं वो भी लगभग बहुत अच्छा कंसेप्ट बता रहे हैं। तो कंसेप्ट बताने वाले अब बहुत हो गए, कंसेप्ट एक ही है। और जब हम दस हजार कंसेप्ट बताने वाले हो जाएंगे और दस हजार लोग हम स्पोक्स हो जाएंगे, महापुरुषों की बात को बताने वाले प्रवक्ता हो जाएंगे, उनके वक्तव्य को बताने वाले वक्ता हो जाएंगे, तो हम ये कह सकते हैं कि अब हमने शुरुआत की है। देश बहुत बड़ा है, साढ़े सात सौ, सात सौ इकतालीस के करीब जिले हैं। हर जिले में एक जो हमारा स्पोक है, जो वक्ता है, जो प्रवक्ता है, जो महापुरुषों की बात को बताने वाला है, जो डॉक्टर Ambedkar की बात को समझाने वाला है, जो पेरियार साहब की बात को समझाने वाला है, वो वहां कम से कम होना चाहिए। अभी इतने हैं नहीं। तो हमारा जो काम है चल बहुत तेजी से रहा है, क्योंकि सात महीने के अंदर सैकड़ों इसके अंदर स्पोक्स हो गए, कई सौ स्पोक्स हो गए, साढ़े चार सौ, पांच सौ करीब हो गए, मगर फिर भी कम है, क्योंकि एक जिले में एक हो तो साढ़े सात सौ चाहिए और एक जिले में एक से बात बनती नहीं। साढ़े छह लाख गांव हैं तो साढ़े छह लाख स्पोक्स चाहिए हमको कम से कम। साढ़े छह लाख ऐसे लोग हों जो रोज किसी का कोई सवाल हो, जवाब हो, उसको बता सकें, लोगों को पढ़ा सकें, लोगों को शिक्षित कर सकें। जैसा कि बाबा साहब ने कहा था कि एजुकेट होना है। वो जब स्पोक सारे हो जाएंगे, एक गांव में एक हो जाएगा, तब हम कह सकते हैं कि हमारा एक प्रवक्ता, एक टीचर हमारे महापुरुषों का वो है, और कोई महापुरुषों की बात को सुनना चाहता है तो वो बता सकता है। तो काम दुनिया के हिसाब से बहुत तेज चल रहा है, क्योंकि कभी दुनिया के अंदर ऐसा नहीं हुआ कि एक साथ सात महीने छह महीने में एक समण संघ का कंसेप्ट जो छब्बीस सौ साल से भी पुराना है, मतलब छब्बीस सौ साल से तो ये इतिहास के अंदर है, लिखित में है, क्योंकि बुद्ध से ही इतिहास आरंभ होता है, लिखित बातें बुद्ध से होती हैं, बाकी उससे पहले काल्पनिक बातें मानी जाती हैं। और उन्होंने जो लिखा और जो बताया, जो बात के लोगों ने लिखा, जो ashok ने लिखा, उससे हमें पता चलता है कि हमारा तो प्रवक्ता यानी कि जो स्पोक्स है, जो जो वक्तव्य बताने का है, जो हमारे महापुरुषों की बात को बताने का है, जो हमारे दादा दादी और परदादा परदादी की बात का बताने का जो तरीका है, एक के मुँह से अगला, अगले मुँह से दूसरा, यानी मौखिक रूप से, वो तो हमारा जन्मजात गुण है। इसको गड़क बोलते थे, इसको भाड़क बोलते थे। गड़क वो होते थे जो इसको अपने पास में याद कर कर रखते थे और भाड़क वो होते थे जो याद करके सुनाया भी करते थे और उसका पैसा लेते थे। उससे शब्द भाड़ा बना और उससे गाली भी बनी, क्योंकि वो हमारे महापुरुषों की बात बनाते थे तो गड़क की भी गाली बनी और भाड़क की भाड़ू बनी। गड़क की जो गाली बनी है वो आप समझ सकते हैं और भाड़क की भाड़ू तो आप समझ सकते हैं कि भाड़ू कॉमन आवाज़ है। तो ये दोनों गड़क और भाड़क जो शब्द हैं वो हमारे ही हैं। और आज की डेट में हम जो जिसको स्पोक्स बोलते हैं या जो जिसको ये कहते हैं कि हम अपने महापुरुषों के वक्तव्य बताने वाले प्रवक्ता हैं, दरअसल वो पुराने भाड़क हैं, यानी हम भाड़क हैं उनकी बात को बताने वाले, मगर हम पैसा नहीं ले लेते, बस इतना अंतर है, क्योंकि उनकी रोजी रोटी चलती थी। पहले यही स्कूल होता था, यही मास्टर होता था, कथाएँ करते थे पहले हमारे लोग, जो बुद्ध की जितनी जातक कथाएँ, कथाओं का सिलसिला हमने ही आरंभ किया। यानी जो कथाएँ चलती हैं जितनी भी पूरे देश में कि आज यहाँ कथा हो रही है, वो कथा हमारे ही लोग सुनाया करते थे बुद्ध की बातों को कहानियों के रूप में, जातक के रूप में। ये प्रचार का ट्रेंड बुद्ध का है। बुद्ध ने छोटे छोटे बच्चों के लिए भी इतने इतने सिंपल सिंपल एग्जाम्पल और कहानियाँ, जो पंचतंत्र की कहानियाँ हैं, जो जानवर की कहानियाँ हैं, जो वो कहानियाँ सारी हमारी हैं, जो तीन चार हज़ार के करीब हैं, वैसे लगभग पाँच हज़ार हैं, छोटी छोटी कहानियाँ और भी हैं। वो सारी बुद्धकालीन कथाएँ, उसको बाद में लोगों ने अपने अपने नाम से, किसी ने फेरी टेल, किसी ने स्टोरी, किसी ने पंचतंत्र, किसी ने जंगली कथा, ये सब नाम से बना दिया, बाकी वो कथाएँ हैं। तो ये जो हमारा काम है जगने का और जगाने का, पढ़ने का और पढ़ाने का, जो बाबा साहब Ambedkar कहते हैं शिक्षित बनो, शिक्षित बनो, या जिसको ज्योतिबा फुले कहते हैं कि शिक्षा गई तो शिक्षा पाना है, या जिसको बुद्ध ने कहा है कि जागृत रहना है, जगे हुए रहना है, और जिसको हमारे महापुरुषों ने कहा है कि आँखें खोल के रखो, अपने आँखों की जो दृष्टि है उसको देखते रहो कि कैसे होता है, वो सब हमारे खून में है। और अगर हमारे खून में ना होता, हमारे जीन में ना होता, तो सात महीने के अंदर 500 से ज़्यादा लोग पूरे भारत में अब इस कंसेप्ट के जानकार बताने वाले हो गए। सुनने वाले तो अभी बहुत हैं जो लगातार सुन रहे हैं, मगर बताने वाले 500 करीब हो गए। और वो बता रहे हैं, और वो बता रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि भाई हमारा जो पुराना सिद्धांत है, जो जीवित रहने का सिद्धांत है, और जो बचने का सिद्धांत है, और जो हमारे फलने और फूलने का और आगे बढ़ने का सिद्धांत है, वो हमारा संघ है।
और हमारा ही संघ है। मतलब एक तो यह है कि संघ बहुत सारे होते हैं, मगर भारत में और पूरी दुनिया में सबसे पहला संघ हमारा है। आज हमें मजबूरी में उसको समण संघ कहना पड़ रहा है, क्योंकि बुद्ध समर थे, पेरियार समर थे, बाबा साहब समर थे, जितने भी लोग हैं, जितने भी आज बहुजन या मूल निवासी के नाम से या शेड्यूल cast या एससी या ओबीसी या एसटी के नाम से जाने जाते हैं, वो सारे के सारों की एक पहचान है, समण पहचान है और ये ऐतिहासिक पहचान है। ये कोई शब्द ऐसा नहीं है कि इसको कहीं से बना के ले आए, ये ऐतिहासिक है, इतिहास में लिखा हुआ है, हज़ार बार आया हुआ है समणा। और जो हमारी महिलाएँ उनको हम समड़ी बोलते हैं, वो समड़ी हैं। तो सारे के सारे जितने भी यहाँ 134 लोग हैं वो सारे समण साहब हैं या समड़ी साहिबा हैं, यानी वो समड़ी हैं या वो समण हैं। तो हम समड़ा समड़ी हैं और समड़ा समड़ी शब्द कहीं भाग नहीं गया, इसको उन्होंने कंफ्यूज करके बदल के, ताकि हम अपनी पहचान ना प्राप्त कर लें, हम इकट्ठे ना हो जाएँ, हम दोबारा से हमको संघ की याद ना आ जाए, इसलिए समण का श्रमण कर दिया मगर संघ नहीं बताया। संघ को कोई और ले गया और श्रमण का श्रमण करके हमको कह दिया कि ये श्रमण का श्रमण, श्रमण भूल जाओ, ये श्रमण है और श्रमण का मतलब है मेहनत करते रहो, श्रम करते रहो, श्रमिक हो बस। हमारे दिमाग में ये बात बार बार डाली जाती है कि हम श्रमिक खानदान से हैं, श्रम करने वालों से हैं, श्रम ही काम है हमारा। और ऊपर से हमको ये और कह दिया, जो हम शुद्ध लोग थे उनको शूद्र कह दिया। हम तो शुद्ध थे, बुद्ध ने हमको पाँच सीलों से शुद्ध किया। सुज्जति और बुज्जति वो दो शब्द हैं जो मिलते हैं पाली के अंदर, उससे हमें पता चलता है कि सुज्जति का मतलब शुद्ध है। और ये शुद्धिकरण जो होता है ये भी बुद्ध ने किया, यानी हमारे ही लोगों का शुद्धिकरण बुद्ध ने सिखाया। शुद्धिकरण कैसे होता है, जैसे डाकू अंगुलीमाल का शुद्धिकरण किया, बुद्ध ने शुद्धिकरण कैसे करते थे, मन का शुद्ध करते थे तो उसका शुद्धिकरण। नहा के शुद्ध नहीं होता कोई, नहा के कैसे शुद्ध हो जाएगा भाई, नहाएगा फिर गंदा हो जाएगा, नहाएगा फिर गंदा हो जाएगा। अगर नहा के कोई एक बार शुद्ध होता तो जिंदगी भर नहाए ना। मन जिसका शुद्ध हो जाता है एक बार और फिर दोबारा से मैला ना हो, उसका शुद्धिकरण होता है। इसको बाद में कुछ लोगों ने बदल के विशुद्धि मार्ग कर दिया, शुद्धि मग को, बुद्ध के शुद्धि मग को विशुद्धि मग कर दिया, अपना नाम छापने। ये सब षड्यंत्र है, चार सौ बीस चलते रहते हैं, मगर बाबा साहब Ambedkar तो इन सबके बाप हैं। ये षड्यंत्र को दूर दूर तक समझते हैं और जानते हैं। इस बात पे कभी डाउट मत करना और कोई कुछ भी कहता रहे, बाबा साहब बोधिसत्व हैं और विश्व रत्न हैं और इतने ज्ञानी हैं कि उन्होंने हजार साल आगे तक का भी इंतजाम करके दिया हुआ है। जैसे बुद्ध ने जब महिलाओं को सिखाया, धम्म सिखाया था, तो उन्होंने कहा कि महिलाएँ मन से कमजोर होती हैं, आठ बातें ये करेंगी तो वो मन से पक्की रहेंगी। तो आठ बातें बता के उनका कहा कि आनंद, मैंने जैसे खेत के अंदर बाढ़ में जैसे पानी होता है और मेड़ को तोड़ के पानी निकल जाता है, तो मैंने इन आठ बातों की मेड़ लगा दी है, अब पानी नहीं फूटेगा और धम चलेगा, अच्छा चलेगा, कोई चिंता की बात नहीं है। ये बात महिलाएँ मानती रहें।
वैसे ही बाबा साहब ने खेतों पे मेड़ लगाई और बाईस प्रतिज्ञा दे दी। और बाईस प्रतिज्ञा देने के बाद में कह दिया, इनको मानते रहना, तुम्हारे खेत में से पानी कहीं नहीं जाने वाला। ये महापुरुष जो आते हैं सीरीज़ में, ये बड़े कमाल की बात बताते हैं। तो बाबा साहब Ambedkar के पास समय कम था। हर महापुरुष को पता होता है कि उसके पास समय कम है और इतने समय में उसे करना है। बुद्ध के पास भी समय कम था। कई बार बुद्ध के पास मार आई, मार का मतलब है मृत्यु की फ़ाइल खुली, क्योंकि बुद्ध जो होते हैं वो अपनी मृत्यु को कंट्रोल कर लेते हैं। वो जितना चाहे उतना जी सकते हैं, शरीर उनका कमज़ोर होता रहेगा, मगर वो सांस तब छोड़ेंगे जब वो चाहेंगे। ऐसा bodhi प्राप्त होने के बाद होता है। तो बुद्ध ने कई बार उनके शरीर में जब बीमारियाँ आई तो उन्होंने कहा कि नहीं, अभी नहीं मरना है, वो सब उन्होंने ठीक करी। उन्होंने कहा, जब तक मेरा भिक्खु संघ तैयार नहीं हो जाएगा, मैं नहीं मरूँगा। और भिक्खु संघ तैयार होगा, तब उन्होंने तीन महीने पहले कहा कि मैं मरूँगा। बाबा साहब को भी पता था कि आँखें बंद हो सकती हैं जाते जाते भी भगवान बुद्ध और उनका धर्म पूरा करके गए। और उससे पहले किताब और पूरी करके गए, जिसको सोलवा वॉल्यूम बोलते हैं। इस सोलहवें वॉल्यूम को दरअसल हमारे जितने विद्वान हैं, वो क्या कर रहे हैं कि बाबा साहब के ऊपर रिसर्च कर रहे हैं। काम नहीं कर रहे, वो रिसर्च को काम समझने लगे। मतलब भाई बाबा साहब सारी रिसर्च करके गए हैं, आपको काम करना है। आप बाबा साहब के ऊपर क्या रिसर्च कर रहे हो, उनकी किताबों में क्या रिसर्च कर रहे हो, या बुद्ध की किताबों के ऊपर क्या रिसर्च करोगे, जो कहा है वो मान लो, वो सर्टिफाइड है, और अगर कहा है और वो खरा ना उतरे, तब फिर रिसर्च कर लेना, कोई मना भी नहीं करता। पहले जो उन्होंने कहा है, जितना कहा है उतना तो कर लो, इसको आँख बंद करके मानना चाहिए। बाबा साहब की जय करोगे, जय करा लगाओगे, झंडा उठाओगे, उनका फ़ोटो पीछे लगाओगे बड़े बड़े लेक्चर दोगे, उनके ऊपर पीएचडी करोगे, डॉक्टर हो जाओगे, उनके ऊपर सारे काम करोगे, मगर उनकी बात नहीं मानोगे तो क्या बाबा साहब को माना? इसलिए बहुत ज़्यादा वॉल्यूम को पढ़ने वढ़ने की आवश्यकता नहीं है, मगर जो सोलवा वॉल्यूम है उसकी थोड़ी जानकारी आपको दे देता हूँ। उसमें पाली की डिक्शनरी है। कोई विद्वान जो रिसर्च कर रहा है, जो डॉक्टरेट है, जो डीलिट है, जो पीएचडी है, जो पूरी दुनिया में जाना जाता है, पहले नंबर पर विद्वान है, वो एक एक डिक्शनरी पाली की छोटी सी डिक्शनरी क्यों देगा? और वो भी Pali language जिसको कोई जानता नहीं, जिसको कोई पहचानता नहीं, जिसको कोई मानता नहीं, जिसका कहीं ज़िक्र नहीं है, उस पाली की डिक्शनरी दे के जाते हैं। ना तो मराठी की दे के जाते हैं, जबकि मराठी वो खुद जानते थे, उनकी मदर टंग थी, मदर लैंग्वेज थी, मातृ भाषा थी। ना वो अंग्रेज़ी की दे के जाते हैं, जबकि वो कहते हैं कि अंग्रेज़ी सबको सीखनी चाहिए और सारी किताबें अंग्रेज़ी में लिखते हैं। ना ही वो संस्कृत है उसकी दे के जाते, क्योंकि संस्कृत उन्होंने पढ़ी थी तो उनको दे के जा, जानी चाहिए थी। ना ही वो हिंदी के दे के जाते, क्योंकि हिंदी इतने बड़े क्षेत्र की भाषा है तो उसको दे के जाते तो पाली की दे के जाते हैं। और बहुत लोगों ने वो खोली भी नहीं। मगर जिसने वो खोली किताब, उसने देखा कि ये चमत्कार से भरी हुई है। वहाँ पता चलता है हमें हमारे इतिहास का, सारे इतिहास का हम तो समण हैं।
और हम सारे एक ही परिवार के लोग हैं और ये संघ हमारा ही है। और वहाँ से पता चलता है कि बुद्ध ने जो कहा संघं शरणं गच्छामि, मतलब संघ की शरण में जाना है। हमको बहका दिया कि भिक्खुओं के संघ की शरण में जाना है। भाई भिक्खुओं के संघ की शरण में भिक्खु जाएँगे, भिक्खुणियों की संघ की शरण में भिक्खुणी जाएँगी, उपासिकाओं की जो संघ है उनके उपासिका जाएँगी और जो उपासक हैं, जो नर हैं, वो नरों में जाएँगे। ये चारों मिलकर संघ कहलाते हैं। तो हमको तो पूरा ज्ञान ही नहीं है, मगर पाली पढ़ेंगे तो ज्ञान हो जाता है। ये ज्ञान कैसे चल रहा है? क्योंकि संघे शक्ति वहीं से मिलता है कि संघ में शक्ति है। तो पता चलता है कि हम हार कहाँ रहे हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा संगठन हमारे हैं, उनतीस लाख, और सबसे ज़्यादा एक्टिव संगठन हमारे हैं, चार लाख। दुनिया हंसती है हमारे ऊपर, कह के लगाती है ये इनकी मूर्खों की संख्या तीस करोड़ है और इनके उनतीस लाख संगठन है, और ये 120 लाख पूरे 120 करोड़ समण है, ये उनतीस लाख संगठन चला के चार लाख इनके एक्टिवेट हैं और फिर भी इनकी हालत खराब है। हंसती है दुनिया। और सच कहूँ तो लोग हम पे थूकते भी हैं जो हमारे विरोधी हैं। सबसे ज़्यादा फ़ंक्शन हमारे, किसी संडे सैटरडे में आप उठा लो, हर ज़िले में, हर मोहल्ले में, हर तहसील में, हर जगह कार्यक्रम लग रहे हैं। कितना पैसा खर्च होता है वहाँ, कितने लोग जाते हैं वहाँ, मगर सब एक दूसरे के दुश्मन। कोई ये नहीं कहता कि हम सब भाई भाई हैं, क्योंकि नेता नहीं कहने देता। नेता तो उनको इस बात का इल्म भी नहीं होने देता, इस बात का आभास भी नहीं होने देता कि हम समण हैं, हम सारे भाई हैं। क्योंकि अगर हम सारे भाई हो जाएँगे तो एक मिनट को सोचो नेता क्या करेगा। हम तो सारे भाई हो गए। अब ये जो चार लाख लोग जो संगठनों के नेता हैं, ये क्या करेंगे? ये तो बेरोजगार हो जाएँगे, ये तो खत्म हो जाएँगे, इनकी तो नेतागिरी खत्म हो जाएगी। इन्हें चंदा कौन देगा, इन्हें धंधा कौन देगा, इनको तो काम करना पड़ेगा। और ये हमसे कहते क्या है, मंदिर में जितना पैसा जाता है वो पैसा हमें ही नुकसान देता है, वो पैसा हमारे विनाश का कारण है। वो पैसा जो जाता है बम्मण के पास में, बम्मण सारा काम हमारे खिलाफ करता है। बात उनकी सच है। तो जो संगठनों को पैसा जाता है वो किसके खिलाफ जा रहा है? जो संगठनों को लगातार पैसा जा रहा है और जो हमसे लगातार लगातार इकट्ठे होकर तुम पैसा ले रहे हो, वो किसके खिलाफ जाता है? अगर वो हमारे खिलाफ नहीं जा रहा और वो हमारे साथ जा रहा है, हमारे लिए काम कर रहा है, तो परिणाम कहाँ है? तो फिर हम परेशान क्यों हैं? तो फिर हम यहाँ बैठे हुए रो क्यों रहे हैं? तो हम यहाँ बैठ के इकट्ठे होके ये क्यों कह रहे हैं कि हमको संघ में आना है? बाबा साहब जो सारे के सारे अधिकार लेके आए थे, तो बाबा साहब कितने दूरदर्शी हैं, दुनिया के नंबर वन के आदमी हैं। क्या कहते हैं? आभास हो गया उन्हें कि ये निकम्मे लोग हैं, कुछ ना कुछ ऐसी हरकत कर डालेंगे जिससे ये कारवां पीछे चला जाएगा। इसलिए कितने मतलब शायद रो के ये बात कही होगी कि अगर कारवां आगे ना बढ़ा सको तो पीछे मत ले जाना। आभास था उनको कि पीछे जाएगा। देख लिया उन्होंने कि टूट फूट तभी हो रही थी उनकी आँखों के सामने।
तो वो शब्द भी नहीं सुनाई दिए। अरे कारवा तो देख लो कहाँ से कहाँ चला गया। शिक्षा खत्म हो गई, पढ़ने के लिए बच्चों के पास पैसे नहीं है। आज इतनी डिग्री, आज सरकारी स्कूल भी इतने महँगे हो गए, सरकारी कॉलेज भी इतने महँगे हो गए, फ़ीस नहीं दे सकते, सैलरियाँ बढ़ नहीं रही हैं, और जिनकी नौकरियाँ थी वो चली गई, उनको ज़बरदस्ती या तो वीआरएस दे दिए या उनके डिपार्टमेंट बंद कर दिए। और खेत खलियान में तो खाली मजदूर हैं हमारे, और मजदूरों को मिलता क्या है आप जानते हो, एक चाय दो रोटी या थोड़ा बहुत पैसा, वो भी गाली के साथ। फैक्ट्री हमारे पास है नहीं, और है तो फैक्ट्री में हम मजदूर ही हैं, लाइन में खड़े रहते हैं, फैक्ट्री के हम मालिक नहीं हैं। जमीनें हमारी असोक के बाद चली गई सारी सारी जमीनें हमारी है नहीं, विदेश में हम सेटल नहीं हैं। और राजनीतिक हमारा जो आरक्षण पूरा है, तो राजनीतिक लोग तो सत्तर साल से हमारे लिए कुछ कर नहीं रहे। अगर ये राजनीतिक लोग आवाज उठा देते संसद में या विधानसभा में तो उनकी संख्या बहुत है, ये आज भी अगर आवाज उठा दे तो काम बन जाएगा, मगर ये आवाज नहीं उठा सकते क्योंकि ये डेमोक्रेटिक सिस्टम से नहीं आए, ये राजतांत्रिक और मनुस्मृति के सिस्टम से आए। ये कमाल की बात है कि संविधान लागू होने से पहले ही मनुस्मृति लागू हो गई, क्योंकि डेमोक्रेटिक सिस्टम में ये होता ही है कि हमने एक चुनाव क्षेत्र में अपना प्रतिनिधि भेजना है, और हमने ये कहा कि हम तो जो डॉक्टर कंचन लता है उनको भेजेंगे, हमारी तो कैंडिडेट वो रहेंगे, मगर हमारे सामने तो कैंडिडेट पहले ही चार परोस दिए, ये इस पार्टी का, ये इस पार्टी का, ये इस पार्टी का, ये इस पार्टी का, और वो हमारी इच्छा से नहीं आए। हमारी इच्छा से जो कैंडिडेट आना चाहिए वो तो है ही नहीं उनके पास में, ना वो आ रहा है, चाहे वो पार्टी समण संघ की हो, समण समाज की हो, चाहे वो पार्टी वमण समाज की हो, वमण संघ की हो, यानी वो पार्टी चाहे समण लोगों की हो चाहे बमण लोगों की हो, थोपे जा रहे हैं हमारे ऊपर कैंडिडेट, हमारी इच्छा से नहीं आ रहे। बाबा साहब का सेपरेट इलेक्टोरल अगर आ जाता तो हमारी इच्छा चलती। तो इसलिए जिसको हम चुन रहे हैं उसको अपनी मर्जी से नहीं चुन रहे हम। तो दरअसल क्या है कि हमारे सामने चार बैंगन रख दिए, एक गोला है, एक लंबा है, एक छोटा है, एक मोटा है। इन चार बैंगन में से आपने एक बैंगन में ठप्पा लगाना है। अच्छा, चुनना है तो चुनो, नहीं तो अपने घर जाओ, क्योंकि नियम यह है कि कोई तो जितने लोगों से वोट चुनेगा वो जीत जाएगा। इसलिए आप वोट दो या ना दो उससे फर्क भी नहीं पड़ता, आप मत दो या ना दो, तो ये डेमोक्रेसी नहीं मिली हमको। हमको तो संविधान लागू हुआ नहीं उससे पहले मनुस्मृति की तरह ही चुनना पड़ता है। एक तरह से वो राजा और राजकुमार ही हैं जो हमको दिए जाते हैं, ये ये खड़े हो रहे हैं, बल्कि ये ये खड़े किए गए हैं, इनमें से एक चुनना भी बात खत्म हो गई, यानी हमारी चॉइस नहीं है और हम मना भी नहीं कर सकते। तो हम करें क्या, हमारे पास कुछ नहीं है। हालत ये हो गई कि हमारे सब चीजें चली गई, और हमने अपने संगठनों से बहुत कहा, ऐसा नहीं है कि उनको कहा नहीं है, भाई तुम ही नेता रहोगे हमारे, तुम ही प्रधानमंत्री रहोगे, तुम ही मुख्यमंत्री रहोगे, तुम ही हमारे सर पे बैठना, हम तुम्हारी बात मानेंगे।
और बाबा साहब ने कहा है बीस परसेंट का हिस्सा, हम बीस परसेंट का हिस्सा पाँच परसेंट तुम्हें देंगे और उससे ज़्यादा भी देंगे, बीस में से भी ज़्यादा देंगे। हमारे बच्चों को बचा लो, हमारे रोज़गार को बचा लो, हमारे काम को बचा लो। अगर हमारा रोज़गार, हमारा काम नहीं बचेगा तो हम पढ़ के भी करेंगे क्या? हमारे हमारे लोग पढ़ के जाएँगे कहाँ? कोई डॉक्टर बनेगा तो उसके लिए हॉस्पिटल नहीं है, कोई इंजीनियर बनेगा तो उसके लिए नौकरी नहीं है, कोई वकील बनेगा तो उसके लिए कोर्ट नहीं है, कोई टीचर बनेगा तो उसके स्कूल नहीं है। तो करेंगे क्या? हम तो मर जाएँगे, वहीं पहुँच जाएँगे। तो बाबा साहब ने जो अंदेशा जमाया था बिल्कुल ठीक था। मगर बाबा साहब चूँकि दूरदर्शी हैं और सब जानते हैं तो वो समस्या के साथ, चेतावनी के साथ समाधान भी दे के गए हैं और समाधान सभी महापुरुषों ने दिया हुआ है और छोटा सा समाधान है और बड़े बड़े विद्वानों को दिखाई नहीं देता तो छोटे लोगों को देखना चाहिए, हमारे जैसे और आपके जैसे जो छोटे लोग हैं उनको देखना चाहिए। शिक्षित बनो, संगठित रहो और संघर्ष करो, बस इतना ही पढ़ना है, इससे ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। इसी में है तीनों, सारी जितने भी वॉल्यूम है सबका निचोड़ इन्हीं तीन शब्दों में है। बस ये तीन शब्दों में से एक शब्द पकड़ लो। शिक्षित तो जितने होने थे हो लिए, जागृत जितने होने थे हो लिए, पर कभी इकट्ठे नहीं हुए। हम एक साथ इकट्ठे नहीं हुए, क्योंकि अगर हम सारे इकट्ठे हो जाएँ तो हमें पता चले कि संघर्ष करने में दिक्कत आ रही है या कैसे आ रही है, क्योंकि अभी तो हम संघर्ष करने की पोजीशन में नहीं है। जो लोग ये कहते हैं हमने पार्टियाँ बना ली हम संघर्ष कर रहे हैं, हमने सामाजिक संगठन बना लिया हम संघर्ष कर रहे हैं, हमने राजनीतिक चीजें बना ली हम संघर्ष कर रहे हैं, हमने सरकारी कर्मचारियों के संगठन बना लिए संघर्ष कर रहे हैं, या हमने लड़कों के दलबल बना लिए हम संघर्ष कर रहे हैं, या हमने धार्मिक संगठन बना लिए, धर्म के मठ बना लिए हम संघर्ष कर रहे हैं। भाई कैसा संघर्ष कर रहे हो? जैसा जैसा संघर्ष कर रहे हो वैसे वैसे तो नुकसान होता जा रहा है। तो तुम संघर्ष उधर कर रहे हो या हमको खत्म करने में कर रहे हो? ये बात क्लियर होनी चाहिए। और ये बात समझ में आती है कि परिणाम आ जाते तो कोई दिक्कत नहीं थी, फिर हमें ये समझ में कोई दिक्कत नहीं, हम तो उनके साथ थे ही थे, अभी भी साथ हैं, कोई समस्या नहीं है। मगर परिणाम आ नहीं रहे और वो सोच नहीं रहे, तो सोचा कि करें क्या। तब समझ में आया कि बाबा साहब Ambedkar ने जो कहा है संगठित रहो कहा है, ये नहीं कहा कि संगठन बनाओ। और बाबा साहब की क्या किसी महापुरुष की एक लाइन ऐसी नहीं है जबकि किसी महापुरुष ने यह कहा हो कि संगठन बनाओ, उसका पदाधिकारी बनाओ, और ये तो कभी नहीं कहा कि पैसा इकट्ठा करो। बाबा साहब ने कब कहा? बाबा साहब ने कहा था पे बैक टू सोसाइटी बीसवां हिस्सा देना है, मगर देना जब है जब संगठित होना है, और जब संगठित हो गए तो पैसे की ज़रूरत नहीं पड़ती। कभी किसी महापुरुष ने पैसे इकट्ठे नहीं किए, मगर हमारे जो मौत का कारण है वो हमारा पैसा ही है। यानी जो जो हम पैसा देते गए त्यों तो हमारे अधिकार जाते गए। और आज बहुत सारे जो संगठन है उनको बड़ी परेशानी होती है जब समण संघ विदा पीपल ये कहता है कि भाई जब तक इकट्ठे ना हो उनको पैसा मत देना, क्योंकि वो इकट्ठे होने से बचते हैं, वो आपस में बैठकर चाय भी नहीं पीते। वो कभी आपने सारे सारे संगठनों के नेता एक साथ इकट्ठे देखे नहीं होंगे। हर व्यक्ति कहता है मैं नेता हूँ और दूसरा वाला बेकार है, वो गद्दार है, वो ठीक नहीं है, वो उससे मिला हुआ है, वो छोटा है, वो नीचा है, वो ऊँचा है, वो खराब है।
हर आदमी ने जहर घोल रखा है, एक पदाधिकारी दूसरे पदाधिकारी को गाली बक रहा है और दबा के गाली बक रहा है और अपने आप को ठीक कह रहा है। अरे भाई, तू उसको गाली बक रहा है, वो तेरे को गाली बक रहा है। हमें तो ये बता दे तुम दोनों में से दोनों गाली बक रहे हो तो अच्छा कौन सा तुम में से? और ये सारे जितने भी चार लाख एक्टिव है और उनतीस लाख संगठन है, सब एक दूसरे को गाली बक रहे हैं। और ये गाली क्यों बकते हैं? ये गाली इसलिए बकते हैं, अगर ये दूसरे संगठन को अच्छा बोल देंगे तो इनके जो ग्राहक हैं, इनके जो गुलाम हैं, हमारे जैसे लोग हैं, वो भाग जाएँगे। वो कहेंगे जब वो अच्छा है तो उससे मिलते क्यों नहीं भाई? तो इनके गुलाम यानी हमारे जैसे जो लोग जो उनको चंदा देते हैं, जो उनको सपोर्ट देते हैं, जो उनको इनके साथ खड़े रहते हैं, वो कोई भाग ना जाए इनके हाथ से, इनके बाड़े से निकल ना जाए, इसलिए ये एक दूसरे को गाली बकते हैं और ये नाटक करते हैं। और ये कभी नहीं कहते कि जब तुम सबको संगठित करने की बात करते हो तो खुद कैसे संगठित नहीं होते, और ये उसका ज़िक्र भी नहीं करते। आपने किसी मंच पर नहीं सुना होगा कि कोई नेता ये कहता हो कि भाई अब हम सबको इकट्ठा होना है और मैं बिना शर्त के इकट्ठा हो रहा हूँ और आज से मैं इकट्ठा हूँ। एक भी नहीं सुना होगा, सब नाटक सब नाटक कर रहे हैं, किसी के अंदर से इच्छा नहीं है, क्योंकि इनका कुछ जा नहीं रहा। ये तो वेल सेटल्ड है, इनके तो काम हुए पड़े हैं, इनके बच्चे बढ़िया पढ़ रहे हैं, इनके बच्चे नहीं आते आंदोलन में, ना ही इनके बच्चे संगठन में आते, बस यही आते हैं। इनके बच्चे तब आते हैं जब ये बूढ़े हो जाते हैं, तब इनको संगठन का बंटवारा करना होता है या संगठन में काबिज होना होता है या उसका एक हमें वहाँ वारिस भेजना होता है संगठन का, तब उनके बच्चे दिखाई देंगे आपको। उससे पहले आप उनके बच्चे आपको दो अप्रैल अठारह जैसे आंदोलन में खड़े हुए नहीं मिलेंगे। आप नोटिस कर लेना, नेताओं का एक भी बच्चा नहीं मिलेगा वहाँ भाई। ये बड़े बड़े जो नेता हैं, ये तो ना चौदह अप्रैल को आपको पार्लियामेंट में मिलेंगे, ना ये बुद्ध पूर्णिमा पे बुद्ध विहार में मिलेंगे, ना ये छब्बीस अलीपुर रोड में मिलेंगे, ना ना ये जो बाबा साहब का जो मुंबई में चैत्य भूमि है वहाँ मिलेंगे, ना ये नागपुर में मिलेंगे, ये नहीं जाते क्योंकि ये बड़े हो गए हैं। अब इनको जाने में भी थोड़ा दिक्कत महसूस होती है क्योंकि ये बड़े हो गए हैं, तो इनका इनसे काम नहीं बनने वाला। तब ये हिसाब लगाया कि भाई जान कैसे बचाएँ, क्योंकि सारी चीज़ चीज़ें तो जा रही हैं। तो दो अप्रैल अट्ठारह का जो आंदोलन है, उससे पहले हमारा जो सुरक्षा कवच है वो भी चला गया। बड़ी आफत आई। समाज को एक साथ ही वो बात याद आ गई कि हमको इकट्ठा होना है। ये किसी ने नहीं बताया समाज को कि इकट्ठा होना है। कहीं कोई ऐसा किसी पार्टी ने या किसी संगठन ने या किसी नेता ने नहीं कहा कि मैं आह्वान करता हूँ कि दो अप्रैल को इकट्ठे हो जाओ। ये लोगों की स्वयं की इच्छा थी। एक छोटा सा मैसेज चला, जैसे ये विदा, ये भी लिखा हुआ है काला पीला सा लाल सा, ऐसे एक काला पीला लाल सा मैसेज चला था, दो अप्रैल भारत बंद S C S T OBC, बस इतना लिखा हुआ था। और लोगों में इकट्ठे होने की भावना हजारों साल पुरानी है। इसका मतलब हमें इकट्ठा होना आता है। और सारे लोगों ने तैयारी की और सब सड़क पे आ गए। क्या बना दिया सड़क पे आकर? संघ बना दिया। उस दिन संगठन नहीं बनाया, उस दिन संघ बनाया।
और संघ में ताकत होती है, ये बात बुद्ध ने बताई है, ये बात बाबा साहब ने बताई है, क्योंकि बाबा साहब ने ऑर्गेनाइज शब्द बोला है, ऑर्गेनाइज का मतलब संघ होता है। और संघ जब इकट्ठा होता है तो ताकत अपने आप आती है और काम अपने आप होता है। कोई कोई सरकार को पर्चा भेजने की ज़रूरत नहीं है, सरकार से रिक्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, किसी ने रिक्वेस्ट किया भी नहीं, किसी ने पर्चा भेजा भी नहीं। और वो जो बात हमारी खराब हुई थी वो बन गई, क्योंकि सड़क पर संघ आया, संगठन नहीं आए। संगठन तो बहुत आते जाते रहते हैं, बात नहीं बनती, पड़े रहते हैं संगठन तो। तो दूसरा भी एग्ज़ाम्पल है, अब तो आप कह सकते हैं किसानों के बत्तीस संगठन थे, अलग अलग लड़ते, कुछ नहीं होता, तो संघ आ गया उनका। किसान थोड़े से किसान बैठ गए, मगर संघ आ गया तो मैसेज गया, संघ पूरी दुनिया में गया। तो सरकार ने देखा कितने लोग आते हैं, कितने जाते हैं, टक्कर चलती रही, युद्ध चलता रहा। संघ में शक्ति होती है, इसमें कोई शक नहीं होता, और वो जीत गए। और मुसलमानों का भी संघ है, वो कुछ नहीं करते, ना वो सड़क पे आते, ना कभी आपने मुसलमानों को सड़क पे आंदोलन नहीं देखा होगा, मगर मुसलमानों को कोई बाल भी नहीं उखाड़ सकता, बाल बांका नहीं कर सकता। ऐसे ईसाइयों का पूरे देश में संघ है, उनका भी कोई कुछ नहीं कर सकता। ऐसे सिखों ने संघ बना रखा है, उनका भी कोई बाल बांका नहीं कर सकता। तो जिनके संघ हैं उनको सड़क पर आने की ज़रूरत नहीं है, जिनके संगठन है वो सड़क पर आएँगे, जिनके संगठन है वो पिटेंगे, जिनके संघ हैं वो नहीं पिटते, वो पीटते हैं। यानी जिनके संघ है वो पीटेंगे और जिनके संगठन है वो पिटेंगे। तो तय ये करना है कि हम सबको इकट्ठा होना है, जो पुराना संघ है उसमें आना है, या हमको छोटे-छोटे संगठनों में रहना है। कैसे करना है? तो कोई आदमी कह सकता है संगठन भी होना चाहिए, संघ भी होना चाहिए। अरे भाई, कौन मना करता है कि संगठन नहीं होना चाहिए? छोटा काम है तो छोटे के लिए छोटा ग्रुप हो उसको संगठन बोलते हैं, मगर संगठन को संघ के अंदर होना चाहिए, उसकी ब्रांच बनकर रहना चाहिए। इंडिपेंडेंट अकेले हिरन की तरह जंगल में नहीं घूमना चाहिए। अगर हिरन जंगल से अलग घूमेगा, झुंड में घूमेगा, तो जाएगा तो ज़रूर घूमने, मगर लौट के नहीं आएगा। फिर उसकी कहीं टांग आएगी, कहीं उसका आएगा, उसका तो शिकार हो जाएगा, कोई ना कोई उसका शिकार कर लेगा, या तो आदमी कर लेगा, या चीता कर लेगा, या शेर कर लेगा, या कोई भी शिकार कर लेगा उसका, या या उसका शिकार मगरमच्छ कर लेगा, वो तो हो जाएगा शिकार। इसलिए झुंड में रहना है। तो संगठन जो छोटा मोटा किसी ने बना भी रखा है तो संघ में आना चाहिए, वो चलाता रहे, कोई समस्या नहीं है, मगर संघ में तो आए, कहे तो मैं संघ का हिस्सा हूँ। अरे बुद्ध को मानते हो, पेरियार साहब को मानते हो, बाबा साहब को मानते हो, ज्योतिबा फुले को मानते हो, और इनकी बात नहीं मानते, कैसा मानते हो? खुद को भी धोखा दे देते हो, समाज को भी देते हो, और महापुरुषों की बात को भी देते हो, और फिर परिणाम की उम्मीद करते हो। तो धोखेबाजों को परिणाम नहीं मिलते, धोखेबाजों को तो धोखा ही मिलेगा। तो सत्तर साल से धोखा ही मिल रहा है हमको, परिणाम नहीं मिला, परिणाम तो चला गया।
अब स्टडी है, अब जो हमारी स्टेटस है वो है do and die का। यानी या तो हम समण संघ में इकट्ठे हो जाएँ और या फिर पुराने जैसे बाबा साहब ने हम जहाँ से खींच के लेके आए थे कि जब बाबा साहब के बच्चे एक्सपायर हुए तो कफन के कपड़े भी नहीं थे। कफन की तो बात छोड़ो, उससे पहले की स्थिति ये थी कि हमारी औरतों के शरीर पर कपड़े नहीं होते थे और खाने को हमारे पास में कुछ नहीं होता था। मरे का मांस खाते थे या चूहे मार के खाते थे। मूसा हर लोग हम ही हैं जो मूसे को मार के, चूहे को मार के खाते हैं। कोई बाहर के लोग नहीं है, कोई अमेरिका से नहीं आए हुए वो लोग। तो या उस स्थिति के लिए तैयार हो। तो ये जो do and die वाली जो पोजीशन है, इसमें अभी एक बात बड़ी अच्छी है कि अगर हम इकट्ठे हो गए तो जैसे दो अप्रैल को एक हमारा अधिकार बच जाएगा, अभी बच सकता है, क्योंकि अभी संविधान है। अगर संविधान नहीं होता तो दो अप्रैल को जो अधिकार है वो बचता नहीं हमारा, क्योंकि संविधान ये कहता है जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, यानी कि उसकी बात उतनी ज़्यादा हिस्सेदार मानी जाएगी। इक्यावन परसेंट है तो संविधान पूरा झुक जाता है, थोड़ा बहुत कम है, संघ है तो उनकी बात मानी जाती है। तो अभी इकट्ठे होंगे तो अभी फ़ायदा होगा, और अगर अभी इकट्ठे नहीं होंगे और संविधान नहीं रहेगा तो आप सोच लीजिए कि फिर इकट्ठे होने का फ़ायदा भी नहीं है। आप होते रहना इकट्ठे, कौन पूछेगा, कौन गिनेगा आपकी संख्या, कौन कहेगा कि बहुमत है, क्योंकि बहुमत वाला तो सिद्धांत ही खत्म हो गया, फिर तो सिद्धांत राजा का जाएगा, और जब राजा का सिद्धांत आ जाएगा तो उसमें बहुमत की या बहुजन की या समण संघ की या संघ की नहीं चलती उसमें, फिर आपको लंबे लंबे संघर्ष करने पड़ेंगे, फिर संघर्ष संघर्ष ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, फिर आपको इकट्ठा भी होना पड़ेगा, भूखा भी रहना पड़ेगा, सड़कों पे आना भी पड़ेगा, लड़ना भी पड़ेगा, झगड़ना भी पड़ेगा, फिर बहुत बड़ी दिक्कत हो जाएगी। उस दिक्कत से बचने के लिए बेहतर है कि सबको काम करना चाहिए, क्योंकि ये जो कंसेप्ट है, ये कंसेप्ट तब काम करेगा जब हर आदमी इसका स्पीकर बनेगा, जब हर आदमी इसका स्पोक बनेगा, जब हर आदमी इसकी ज़िम्मेदारी खुद लेगा। क्योंकि समण संघ की कुछ खास बातें हैं जो पुरानी हैं। एक तो यहाँ कोई नेता नहीं होता, यहाँ किसी का फ़ोटो नहीं जाता, यहाँ किसी का नाम नहीं जाता, यहाँ सब काम करते हैं, कोई ज़्यादा करता है, कोई कम करता है, तो उसकी कोई पोस्ट भी नहीं होती, तो कोई पद भी नहीं होता, तो ज़िंदगी में कभी बनेगा भी नहीं, ना कोई पोस्ट ना पद, बस एक रहेगा, एक्टिव कार्यकर्ता है, यानी समण संघ में एक्टिव मेंबर है, या वो नॉर्मल मेंबर है, साधारण मेंबर है। तो मेंबरशिप कैसे मिलेगी? तो मेंबरशिप भी कोई नहीं देता यहाँ। मेंबरशिप समण संघ की पैदाइश ही आती है, यानी कि आप अगर समण समाज में पैदा हुए हैं, समण हैं, तो आप मेंबर हो गए इसके, उस राइट को कोई नहीं छीन सकता आपसे। उसको अगर राइट को छीनेगा भी कि आपकी मेंबरशिप खत्म करे तो संघ ही छीन सकता है। संघ के पास ही वो ताकत है कि वो आपको निकाला दे सकता है, देश का निकाला दे सकता है या कोई भी दंड दे सकता है जो संघ पास करेगा।
तो समण संघ में पुराने समय में भी और अब भी कोई पैसा भी नहीं लिया जाता। यानी आपसे कोई अगर समण संघ विदा पीपल के नाम से या हम भारत के लोग से पैसा मांगे तो आप उसके कान पे खींच के दो मारिए, उसकी एफ़ आई कराइए, यहाँ पोर्टल पे, यहाँ सारे नंबर ओपन रहते हैं। किसी, क्योंकि यहाँ कोई खाता ही नहीं है, यहाँ कोई अकाउंट ही नहीं है। यहाँ तो हैंड टू हैंड मीटिंग होती है। मीटिंग कैसे होती है? जैसे पहले होती थी। भाई खाना अगर मीटिंग आपने पूरे दिन करनी है तो अपना खाना पानी साथ लेके आओ, और ठंड हो रही तो चाय भी साथ लेके आओ, और अपने दरी वरी भी साथ लेके आओ, और फ्री की जगह में बैठते थे, पहले भी फ्री की जगह में बैठते थे, अभी भी फ्री की जगह में बैठते हैं। और अगर फ्री की जगह में नहीं बैठोगे और खाना लेके नहीं आओगे तो खाने का पैसा भी दोगे और जगह का पैसा भी दोगे। जैसे लखनऊ के अंदर मीटिंग हो रही है डॉक्टर्स की, क्योंकि दूर दूर से लोग आ रहे हैं, तो वो अपने खाने का पैसा भी दे रहे हैं, खाने का भी, नाश्ते का भी और चाय का शाम का वो भी दे रहे हैं, और वहाँ हॉल में बैठने का भी पैसा दे रहे हैं। तो तीन सौ रुपये बैठने का दे रहे हैं और सात सौ रुपये खाने का दे रहे हैं। और हर आदमी को देना है, छूट नहीं है किसी की भी, किसी की भी छूट नहीं है, चाहे कोई ज्यादा काम करता हो चाहे कम करता हो, मीटिंग में बैठेगा, अपना खर्चा देगा, अपना खाना देगा। क्यों देगा? क्योंकि अगर आप किसी की रोटी खाओगे, किसी से पैसा लोगे, किसी से दान लोगे, तो उसकी बात मानोगे, फिर तो आपकी निगाह झुक जाएगी, फिर तो आपको हाँ जी हाँ जी कहना पड़ेगा, उसी गलत बात में भी हाँ जी हाँ जी कहना पड़ेगा। फिर तो समता चली गई, फिर तो जो समण है वो चला गया, फिर तो असमता हो गई, फिर तो आपने गलत बात मान ली या सही बात मान ली, दबाव में आ गए उसके। इसलिए हमारा जो डिसीजन है, हमारे जो बच्चों का भविष्य है वो दबाव में ना आए, इसलिए हर आदमी का खर्चा खुद उठाना है। तो आने जाने का भी नियम है, पहले तो सब लोग पैदल चला करते थे, फिर बैलगाड़ी आ गई, और अभी तो कार है, कार में पेट्रोल लगता है, टोल लगता है, तो भाई जिसकी कार में बैठो उसमें बराबर का हिस्सा डाल दो, और ये डालना कंपलसरी है, इसमें पूछना नहीं है आपने, ड्राइवर नहीं कहेगा आपसे, कार का मालिक नहीं कहेगा कि भाई मेरे को हिस्सा दे दो, आपने अपनी जेब से निकाल के देना है, बल्कि पहले दीजिए आप उसको, और पहले कहिए कि भैया पाँच लोग जा रहे हैं तो मेरा बीस परसेंट हिस्सा ये पकड़ो, या मुझे बता दो या बाद में ले लेना, वो आपका भाईचारा है, ये नियम है। तो यहाँ वीआईपी कल्चर नहीं होता, यहाँ कोई वीआईपी नहीं है, यहाँ कोई होगा नवाब अपने यहाँ का होगा, छतारी का या जो भी कुछ होगा, एमएलए एमपी होगा, मिनिस्टर होगा, यहाँ सिर्फ एक समण संघ का साधारण मेंबर है। यहाँ ना मंच है, ना माला है, ना माइक है। माइक हो सकता है अगर मीटिंग बड़ी हो, मगर माइक का मतलब ये नहीं है कि यहाँ बुलाया जाएगा जी फलाना आके अपना लेक्चर देंगे, फलाने के टोपी लगा दी, फलाने की माला पहना दी, फलाने को ये कर दिया, फलाने को वो कर दिया, ये हमारे प्रधान है, ये हमारे चौधरी हैं, ये हमारे प्रेसिडेंट है, ऐसा ऐसा सिस्टम नहीं है। बात कहनी है, शेड्यूल से कहनी है, कंसेप्ट बताना है, लोगों को समझाना है, जो बेहतर समझा सकता है, जो अवेलेबल है वो समझाए, और जो नहीं समझा सकता है वो सीखे और सीख के समझाए। सिखाना तो सबको ही है, बोलना तो सबको ही, ऐसा नहीं है कि कुछ लोग बोलेंगे, एक्सपर्ट बोलने में सारे ही होते हैं, क्योंकि एक बात बताने के लिए कि हमको इकट्ठा होना है, इसमें कोई किताब नहीं पढ़नी है। ये बाबा साहब सब बता के गए हैं कि संगठित रहो, बाबा साहब ने सब बता दिया एक ही शब्द में, सारा का सारा संविधान है, सारी की सारी मुक्ति है एक ही शब्द में, सिर्फ खाली संगठित रहने में। क्योंकि हम कभी संगठित हुए नहीं ना, हम वैसी बकवास करते रहते हैं, बाबा साहब बाबा साहब, और कितना ज़ोर ज़ोर से बोलते हैं, बाबा साहब ने तीन नारे दिए, हमने वो पूरे नहीं कभी उनकी बात मानी कहाँ हमने? छोटी सी बात नहीं मानी, वॉल्यूम की बात तो बहुत दूर की है। वो जो पढ़ पढ़ के जितने लोग विद्वता झाड़ते हैं और लोगों को डराते हैं और माइक पकड़ पकड़ कर ऐसी ऐसी बातें बताते हैं कि कई बार तो ऐसा लगता है, अरे भाई हम तो बाबा साहब के कुछ भी नहीं जानते, ये लोग जानते हैं। किताब पढ़ने से कोई पंडित हो सकता है, मगर किताब पढ़ने से अच्छा आदमी नहीं हो सकता। कोई पीएचडी की डिग्री ले सकता है, मगर सामाजिक काम के लिए अच्छा नहीं हो सकता वो। अगर वो पढ़े और फिर सामाजिक काम में डाले तो अच्छा हो सकता है। जैसे बाबा साहब पूरी ज़िंदगी पढ़े, मगर समाज नहीं लगे, वो अच्छे हैं। मगर बाबा साहब ने जो सोलह आदमी भेजे पढ़ने के लिए, विदेश भेजे, वो निकम्मे हैं। उन्होंने धोखा दिया, इसलिए बाबा साहब ने कहा कि मुझे पढ़े लिखों ने धोखा दिया, उन लोगों ने धोखा दिया। वो लोग पढ़ के अपना रोजी रोटी कमाने में लग गए, अपना खाना खाने में लग गए और विदेश में सेटल हो गए। उन्होंने बाबा साहब को धोखा दिया। तो हम तो धोखा देते नहीं, जितनी मेहनत हो सकती है, जितना है तो आप भी धोखा नहीं देते। तो इसमें पढ़े लिखे हों या साधारण हो, उनकी बात को मानना है तो काम हो जाएगा। तो करना क्या है? करना यह है कि कंसेप्ट आप यहाँ रोज सुनते हैं और सुनने में कहीं फारसी की आँख नहीं है। लोगों को कहना है कि भाई आप कहीं तक भी बहस कर लो, कोई दुनिया में ये नहीं कहेगा कि इकट्ठा होना बेकार है। जब इकट्ठा होना सही है तो इकट्ठा होकर देख लेते हैं। तो बहुत ज़्यादा कोई आदमी ये कहेगा, समण संघ में नेतागिरी है, समण संघ में फलाना है, फलाना ये है, वो है, और बहुत चतुर चालाक होगा या बहुत मूर्ख होगा, यानी कि दो तरह के लोग वो ये कहेंगे जी कि इसका उद्देश्य क्या है। तो भैया हमारा उद्देश्य वही है जो महापुरुषों का उद्देश्य थे, हमें अपनी जान बचानी है और हमें सुखी रहना है। हमको सुखी हो, अब सुखी होने के लिए हमको क्या क्या करना है? सुखी होने के लिए हमें सारी चीज़ चाहिए और सारी चीज़ हमें तब मिलेंगी जब हम इकट्ठे होंगे, क्योंकि संविधान यही कहता है, जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी ले लो आके। तो पार्टियों से नहीं होता सुखी। कोई ये कहे कि पॉलिटिकल पार्टी से सुखी होगा, क्योंकि जो आदमी पॉलिटिकल पार्टी में काम करता है वो कहता है कि पॉलिटिकल चीज़ से ही सब चीज़ खुल सकती है। मगर जो आदमी धर्म में काम करता है वो कहता है मैं पूरे भारत को प्रबुद्ध भारत बनाऊँगा तब सुखी होंगे। मगर जो आदमी शिक्षा में काम करता है, एकेडमी में काम करता है, एजुकेशन में काम करता है, पढ़ाता है, वो कहता है सारे लोग पढ़ेंगे तभी सुखी होंगे। और जो लोग सरकारी कर्मचारियों के नेता हैं वो कहते हैं कि हम सरकारी नौकरी में रहेंगे, हम तभी सुखी होंगे। और जो लड़कों के दल बल हैं वो कहते हैं कि अब हम सत्ता में आएँगे तभी सुखी रहेंगे। तो भाई आपने सारे ताले चाबी खोल के देख लिए हैं। सुखी रहने का ये मंत्र नहीं है। सुखी रहने का मंत्र है संविधान में, और संविधान का मंत्र है इकट्ठे होने में। संविधान ये नहीं कहता कि आपके जो लोग इकट्ठे हुए हैं उनमें कितने लोग स्टूडेंट हैं या कितने लोग पढ़े लिखे हैं या कितने डिग्री वाले हैं या कितने सरकारी कर्मचारी हैं या कितने लोग उसमें राजनीतिक पार्टी के हैं या कितने लोग गैर राजनीतिक पार्टी के हैं या कितने लोग उसमें वोट डालते हैं या नहीं डालते हैं। संविधान को कोई मतलब नहीं है इससे। संविधान कहता है कितने we the people हैं, वो we the people पूछता है। तो we the people पूछने के लिए we the people होने भी तो चाहिए वहाँ।
तो संख्या कैसे चेक करता है संविधान? जैसे किसान बैठ गए तो किसानों का एस्टिमेट डेली जाता है गवर्नमेंट के पास में कि वहाँ इतने इतने किसान हैं, बैठे हुए पचास ज़रूर हैं, बैठे हुए सौ ज़रूर हैं, बैठे हुए पाँच सौ ज़रूर हैं, मगर हर हर ज़िले में, हर डिस्ट्रिक्ट में सारे किसान तैयार हैं और उनका मन बदल गया है, वो उनके साथ हो गए हैं। इसका मतलब वो संघ में चले गए किसानों के में। तब सरकार ने ये बात मानी है। अगर वहाँ 200 आदमी बैठे रहते, पूरी ज़िंदगी बैठे रहते तो बात नहीं मानती। उन्होंने मन बदला, मन संघ में बदल दिया। उन बत्तीस संगठनों ने पूरे किसानों को संघ में बदल दिया और ये संघ बहुत दिन तक जीवित रहेगा क्योंकि किसानों को एहसास हो गया कि संघ में ताकत होती है। तो ये ताकत हमारी है दरअसल, हम इसके मालिक हैं। दुनिया की किसी अदालत में आप इंटरनेशनल अदालत में चले जाओ, खड़े होकर अगर ये कहोगे कि समण संघ हमारा है तो दुनिया की कोई ताकत मना नहीं कर सकती इसको, क्योंकि हम बार बार बोलते हैं बुद्धं शरणं गच्छामि और संघ शक्ति हमारा है और समण हम हैं। इसलिए हमें अपनी इस प्रॉपर्टी पे, इस चीज़ पे चलना चाहिए, इस बात पे चलना चाहिए। सारी चीज़ें छोड़ के हम इस पे अगर हम आगे बढ़ेंगे, सारी चीज़ें छोड़ के, तो हम अपने बच्चों को बचा लेंगे, हम खुद ही बच जाएँगे, हम सुखी हो जाएँगे और जो अधिकार चलेंगे वो वापस आ जाएँगे। और जो अधिकार बाबा साहब दे नहीं पाए, आर्थिक अधिकार नहीं दे पाए और सामाजिक अधिकार नहीं दे पाए, सिर्फ़ राजनीतिक अधिकार दे पाए, वो सामाजिक और आर्थिक अधिकार भी हम ले लेंगे। संघ में इतनी शक्ति होती है। इसलिए बाबा साहब जैसे लोग कहते हैं, संगठित रहो, संगठित रहो, संगठित रहो। तो संगठित होने के लिए जो करना है हमें वो ये करना है कि एक व्यक्ति दस व्यक्ति को जोड़े, उसको ये कंसेप्ट बताए, अपनी वीडियो बनाना शुरू करें। यहाँ जो लोग 160 इस समय हैं वो सब अपनी, जैसे डॉक्टर कंचन लता रोज एक वीडियो बना रही है, अब वो बिल्कुल सही वो काम करनी है जो बाबा साहब ने कहा था। वो रोज एक वीडियो बनाती है, तीन मिनट की रोज डालती है। तो आप जितने लोग हैं, क्या करना है, मोबाइल उठाना है और मोबाइल उठा के सिर्फ़ आपने कहना है कि हमारा संघ ऐसा होता है, ये संघ ऐसा है, इसमें ऐसा है, जो गुण आपने सुना है, जो देखा है, उतना ही बोलिए। कोई परफेक्ट चालीस मिनट का भाषण नहीं देना है, पचास मिनट का रूपरेखा नहीं खींचनी है, तीन तीन मिनट का, कोई सुनता भी नहीं चालीस पैंतालीस मिनट का। ये तो आपका इंटरेस्ट है, चूँकि आप सारे सारे संघी हो चुके हो, समण संघी हो चुके हो, इसलिए इतने लंबा लंबा सुन रहे हो। बाकी आम आदमी तो भाग जाता है क्योंकि वो सोचता है कि ये भी कोई संगठन होगा। तो दो दो तीन तीन मिनट का वीडियो बनाइए, तो दो दो तीन तीन मिनट की पोस्ट लिखिए, तो छोटी छोटी पोस्ट लिखिए, दो दो सेंटेंस की, एक एक सेंटेंस की। हम पैसे नहीं लेते, समण संघ पैसा नहीं लेता, समण संघ में नेता नहीं होता, समण संघ सबको बराबर समझता है, समण संघ में सबकी मेंबरशिप होती है, ऐसे ऐसे सेंटेंस लिख के और डेली डेली डालिए, डेली डालिए। इससे क्या होगा कि जो लोग संघ को ढूंढ रहे हैं, जो लोग इकट्ठा होने के लिए छटपटा रहे हैं, वो जल्दी चिपक जाएँगे। वो जल्दी चिपक जाएँगे तो हमारी स्पीड में गियर लग जाएगा। हमने जो काम छह महीने में आगे करना है, हो सकता है हम तीन महीने में कर लें, मगर अगर हम प्रचार में नहीं उतरेंगे, जानकारी आगे नहीं बढ़ाएँगे, तो तीन महीने का काम हमारा छह महीने में होगा। हमारे पास समय का अभाव है, समय कम है। संविधान को कुछ हो गया फिर हमारा इकट्ठा होने का फायदा नहीं है और फोन कभी भी बंद हो सकते हैं, ये बात आप ध्यान रखो। इसलिए जितना तेजी से हो सके इसको प्रचार में उतरिए। और सिखाना किसको है? सबसे पहले अपने पति को, अपनी पत्नी को, बेटे को, बेटी को, भाई को, भतीजे को, चाचा को, मामा को, ताऊ को, इनमें शक्ति कम लगती है। अच्छा जिद नहीं करनी है, हो सकता है कोई एंटी हो तो छोड़ देना चाहिए, जो समझ जाए सबसे पहले उसको लेना चाहिए, फिर दोस्तों में निकलना चाहिए, फिर पड़ोसियों में निकलना चाहिए, फिर बाहर, और ये जगह जगह काम करना चाहिए और बिना किसी के पूछे ये काम करना चाहिए, क्योंकि हर आदमी अत्तदीपो भव है, हर आदमी को अपना दीपक खुद ही बनना है। यहाँ बुद्ध ने ऐसे ही काम चलाया था। ये जो समण संघ जिन्होंने चलाया और पचास लाख टीचर बनाए थे, उन्होंने कहीं भी इसको सेंट्रलाइज सिस्टम नहीं रखा। वो सिखाते गए और लोग आगे बढ़ते गए, सिखाते गए आगे बढ़ते गए। कोई डाउट हो तो यहाँ पूछ लें, सिखाते गए बढ़ते गए, सिखाते गए बढ़ते गए, सिखाते गए सीखते गए, सिखाते गए सीखते गए। जितना सीखते गए उतना सिखाते गए और जितना सिखाते गए उतना सीखते गए, बढ़ते रहे आगे। कोई परफेक्ट नहीं था, मगर सारे परफेक्ट हो गए, क्योंकि सिखाते गए सीखते गए। कोई ये सोचे कि पहले मैं परफेक्ट होऊंगा, पहले मैं सीखूंगा फिर मैं सिखाऊंगा, हम मारे जाएंगे, हम बचेंगे नहीं। इसलिए जो जितने लोग हैं वो तेजी से इस काम में लग जाएं, दिन रात लग जाएं। ये दो महीने बड़े काम के हैं। ये दिसंबर का और जनवरी में ठंड बहुत होती है तो लोग घरों में रहते हैं, मैसेज बहुत देखते हैं, वीडियो बहुत देखते हैं, ऑडियो बहुत देखते हैं। तो ये काम अगर हम दो महीने में करेंगे तो एक साल का काम दो महीने में कर जाएंगे। ये मेरा एक्सपीरियंस है इस बात का कि ठंड में लोग सुबह को रजाई में छह बजे उठ जाते हैं और छह से लेकर आठ बजे तक वो अपना मोबाइल ही चेक करते रहते हैं क्या है, और रात को आठ बजे बैठ जाते हैं और आठ से ग्यारह बजे तक मोबाइल चेक करते रहते हैं, फालतू का वीडियो देखते रहते हैं। आप वीडियो बना के भेजेंगे तो वो जल्दी काम हो जाएगा हमारा, जल्दी बात बनेगी। बाकी यहाँ जितने लोग जानकार हैं, जो ज्यादा तेजी से काम करना चाहते हैं, वो अपना यहाँ नंबर छोड़ दें, अपनी बात यहाँ कहें। डॉक्टरों की एक मीटिंग है, खाली ये डॉक्टरों की नहीं है, ये डॉक्टरों के अलावा हमारी मीटिंग भी है। अब मैं डॉक्टर नहीं हूं मगर मैं इसमें जा रहा हूं, बहुत लोग इसमें आ रहे हैं जो डॉक्टर नहीं है, क्योंकि हम मरीज भी जाएंगे, अगर मरीज नहीं जाएंगे तो डॉक्टर सेवा किसकी करेगा? और मरीज अगर जाकर ये नहीं बताएंगे डॉक्टर साहब हमें ये इलाज चाहिए, तो डॉक्टर इलाज को ढूंढेगा कैसे? इसलिए जो लोग लखनऊ आ सकते हैं, जहां भी हैं, वो संघ से मिलने के लिए लखनऊ आए और लखनऊ में एक दिन का कार्यक्रम है, वहां आए। कार्यक्रम जगह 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 चल रहे हैं। दो जनवरी को फरीदाबाद के अंदर है, बल्लभगढ़ मेट्रो स्टेशन से जाएंगे, उसका पर्चा चल रहा है। छब्बीस दिसंबर को दो कार्यक्रम है, एक कार्यक्रम बहादुरगढ़ में भी है, जो बहादुरगढ़ के मेट्रो स्टेशन पर है, वहां जाएं, वहां आ सकते हैं। और ये जो कार्यक्रम लगातार चल रहे हैं, इसके बाद लखनऊ वाला कार्यक्रम है और नागपुर का भी कटके साहब है, वो बताएंगे शायद वहां का फाइनल हो गया है। महाराष्ट्र के कार्यक्रम भी लगने शुरू हो गए, और भी जगह के लग रहे हैं। आप भी छोटे छोटे कार्यक्रम लगाइए, एक दो। जिद्द हमारी जिंदा रहने की है, जिद्द हमारी जुड़ने की है। जितनी जल्दी जुड़ेंगे उतनी जल्दी जीत जाएंगे और बिना जुड़े हम जीतेंगे नहीं। ये हर व्यक्ति अपने दिमाग में और ध्यान में रख ले। इसलिए हर व्यक्ति को जुड़ना है और हर व्यक्ति को जिंदा रहना है। हमारे ऊपर बहुत बड़ी आफत है, अगर हम बहुत तेजी से नहीं जुड़े तो हम बहुत तेजी से मर जाएंगे। आंकड़े कहते हैं कि हमारी आबादी कम हो रही है, आंकड़े बताते हैं कि हमारी आबादी कम हो रही है। चाहे तो आप सेंसस चेक कर लेना, अगर हम जुड़े नहीं तो हम जल्दी खत्म हो जाएंगे। इसलिए जिद्द जिंदा रहने की है। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saranam
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
साधु साधु।